Hello my dear grade 1 students, welcome back to your maths class grade 1. So students, as you know, currently we are doing chapter number 7 money. So today we are going to study explanation part 2 of chapter number 7 money. आज के इस क्लास में हम explanation part 2 करेंगे चैप्टर 7 में। सो explanation part 2 का टॉपिक है काउंटिंग मनी। हम आज मनी को कैसे काउंट करते हैं वो सीखेंगे। ओके, सो ये टॉपिक आपके टेक्स्ट बुक में स्टूडेंट्स आपको 115 पेज पे मिलेगा। 115 पेज पे आपको ये टॉपिक मिलेगा। ओके, सो क्या टॉपिक है? Counting money. Now students देखो यहाँ पे क्या लिखा है, we can use skip counting to count money. हमने स्किप काउंटिंग सीखी थी, राइट? उसमें हमने टूज में कैसे स्किप काउंटिंग करते हैं, फाइव्स में कैसे स्किप काउंटिंग करते हैं, टेंस में कैसे स्किप काउंटिंग करते हैं वो सीखा था। सो, हम स्किप काउंटिंग के मेथड से मनी को भी काउंट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, हम स्टडी करते हैं। सबसे पहले देखो टू रुपीज़ के कॉइन्स दिए हुए हैं। How many coins are there? Total five coins are there. Total करके आंसर लिखा हुआ है। कैसे टोटल करेंगे अभी हम वो सीखेंगे। देखो पहले एक टू रुपी का कॉइन मतलब टू रुपीज़, एक और टू रुपीज़ का कॉइन टू प्लस टू करेंगे, जैसे three four, two plus two four. Okay, अभी एक और टू रुपीज़ का कॉइन, फोर रुपीज़ में टू रुपीज़ और ऐड करो, five six, six rupees, six rupees में एक और टू रुपीज़ का कॉइन ऐड करो, सेवन एट, एट रुपीज़ में एक और टू रुपीज़ का कॉइन ऐड करो, नाइन टेन। ओके, क्या अमाउंट आ रहा है? टेन। सो देखो बॉक्स में टेन लिखा है, राइट, रुपीज़ टेन। देन अभी नेक्स्ट देखो फाइव रुपीज़ के फाइव कॉइन दिए हुए हैं। सो देखो पहले फाइव रुपी का कॉइन मीन्स फाइव, देन और फाइव रुपीज़ ऐड करो मीन्स टेन, एक बार और फाइव रुपीज़ ऐड करोगे मीन्स फिफ्टीन, एक बार और फाइव रुपीज़ ऐड करोगे मीन्स ट्वेंटी, एंड एक बार और फाइव रुपीज़ ऐड करोगे सो आंसर क्या आएगा? Twenty five. Five plus five ten, ten plus five fifteen, fifteen plus five twenty, twenty plus five twenty five. Okay, now students next example देखो, टेन रुपीज़ के कॉइन वाला है। ओके, यहाँ पे फाइव टेन रुपीज़ के कॉइन्स दिए हुए हैं। हमें कैसे काउंट करना है? पहले सबसे पहले टेन रुपीज़ मतलब टेन, और टेन रुपीज़ मतलब twenty, ten plus ten twenty, और ten rupees twenty plus ten thirty, thirty plus ten और टेन रुपीज़ हैं फोर्टी, फोर्टी प्लस टेन फिफ्टी। कितने रुपीज़ हैं total? Fifty rupees. Okay students देखो हमने स्किप काउंटिंग में टूज में स्किप काउंटिंग करना सीखी थी, फाइव्स में एंड टेंस में।
अभी हम एक टॉपिक पढ़ेंगे। नीचे देखो ब्लू लाइन में क्या लिखा है? In case of combination of coins of different denominations अभी देखो, ऊपर जो हमने एग्जाम्पल्स देखे, उसमें कैसा था? सारे कॉइन्स टू रुपीज़ के थे, सारे कॉइन्स फाइव रुपीज़ के राइट अभी सारे कॉइन्स मिक्स में आएँगे ओके सो देखो, सबसे पहले फ़र्स्ट देखो टेन रुपीज़ का कॉइन है, उसके बाद फाइव रुपी का कॉइन है अगेन फाइव रुपीज़ का कॉइन है देन टू रुपीज़ का कॉइन है एंड वन रुपीज़ का कॉइन है। हमें ऐड करना है ओके अमाउंट बताना है क्या है। सो, देखो सबसे पहले कौन सा कॉइन है? In case of combination of coins of different denominations में जो नीचे दिया हुआ है थ्री एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं अभी हम वो कर रहे हैं। Ten okay ten rupees means ten अभी फाइव रुपी का एक कॉइन है टेन प्लस फाइव फिफ्टीन कैसे करोगे? टेन के बाद फाइव नंबर्स और काउंट करोगे। Eleven twelve thirteen fourteen fifteen fifteen plus five again sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty plus two twenty two twenty two plus one twenty three so answer क्या है? ट्वेंटी थ्री अब नेक्स्ट देखो, पहले फाइव रुपी का एक कॉइन है, फिर टू रुपी का, फिर अगेन टू रुपी का अगेन टू रुपी का एंड लास्ट में वन रुपी का। कैसे करोगे? फाइव प्लस टू फाइव में और टू ऐड करो five then six seven seven rupees seven में और टू ऐड करो eight nine nine rupees nine में टू और ऐड करो ten eleven eleven rupees eleven में वन और ऐड करो इलेवन प्लस वन ट्वेल्व देखो ट्वेल्व रुपीज़ लिखा है बॉक्स में ट्वेल्व लिखा है ना आंसर अभी लास्ट देखो टेन रुपीज़ का एक कॉइन है अगेन टेन रुपीज़ का एक कॉइन है देन फाइव रुपीज़ का एक कॉइन है देन टू रुपीज़ का एक कॉइन है एंड लास्ट में वन रुपी का एक कॉइन है। कैसे ऐड करोगे? Ten plus ten ten plus ten क्या होता है? Twenty twenty plus five twenty five कैसे? Twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty five plus two twenty six twenty seven okay then और वन ऐड करना है so twenty eight so box में क्या लिखा हुआ है? ट्वेंटी एट ओके सो आज हमने इस एक्सप्लेनेशन पार्ट में काउंटिंग मनी सीखा ओके आपको घर पे ये एग्जाम्पल्स एक बार अच्छे से देख लेने हैं okay so thank you and have a nice day.